क्या हो दोस्तों, अगर आप किसी एक चीज के बारे में सोचे और उसे लिखने के बाद वो चीज आपके सामने आ जाए, तो आज मैं जिस मूवी की बात करने वाला हूँ उसमें दोस्तों पूरी तरह से तो नहीं, पर कुछ ऐसा ही होता है जिसमें एक बुक राइटर के एक कहानी का एक कैरेक्टर बुक से बाहर आकर उसी राइटर को मारने की कोशिश करता है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ प्रिंस और आज मैं Review करने वाला हूँ एक Tamil Psycho Thriller Movie Uru का, जिसकी एंडिंग दोस्तों आपको हैरान कर देगी। इस मूवी को हिंदी में Uru The Trap के नाम से डब किया गया है, जो की दोस्तों हाल ही में यूट्यूब पे हिंदी में अपलोड हुई है। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि कैसी है यह मूवी और क्या आपको यह मूवी देखनी चाहिए या नहीं। मूवी के कास्ट में है कलैरसन, जो कि जीवन का कैरेक्टर प्ले करते हैं और जो कि एक बुक राइटर हैं। उनकी वाइफ का कैरेक्टर प्ले करती है साई धनसिका, जिनका फिल्म में नाम होता है जेनी। तो मूवी की कहानी होती है जीवन की, जो कि एक बुक राइटर है। शुरुआत में तो दोस्तों लोगों को उसकी बुक काफी पसंद आती है, लेकिन धीरे धीरे लोग उसके लिखे हुए बुक्स को पढ़ना कम कर देते हैं, क्योंकि उसकी किताबों में कुछ नया और हटके कहानी नहीं देखने को मिलती है। तो जीवन दोस्तों अब एक काफी डिफरेंट स्टोरी लिखना चाहता है, जिसके बाद दोस्तों एक न्यूज से उसे एक साइको किलर के ऊपर एक बुक लिखने का आइडिया आता है, जो कि दोस्तों एक ऐसा साइको किलर होता है जो मर्डर को एक गेम समझे। इसके बाद दोस्तों जीवन अपने बुक को कंप्लीट करने के लिए अपने घर से दूर एक हिल पे जाता है, ताकि वो दोस्तों प्राइवेसी और पीस के साथ अपने बुक को खत्म कर सके। लेकिन दोस्तों अचानक से उसके साथ काफी अजीबोगरीब घटनाएं होने लगती है, जिससे वो काफी परेशान हो जाता है। इसी बीच दोस्तों उसकी वाइफ भी वहां पे आती है और इसके बाद दोस्तों मूवी की असली थ्रिल स्टार्ट होती है, जो हर एक सेकंड आपको अपने साथ बांधे रखेगी। तो अगले ही दिन जब जीवन उस जंगल में वापस से जाता है तो उस पर एक आदमी अटैक करता है, जो कि दोस्तों बिल्कुल वैसा ही मास्क पहने हुए था जो जीवन ने अपने बुक में उस साइको किलर के बारे में लिखा था। तो ये साइको कौन है, कैसे बाहर आया, जीवन को क्यों मारना चाहता है और आगे मूवी में क्या क्या होता है, इसके लिए दोस्तों आपको इस मूवी को देखनी होगी। इस मूवी को दोस्तों एक सुनसान जगह और जंगल में शूट करके एक हॉरर मूवी वाली फीलिंग देने की कोशिश की गई है, जो कि काफी अच्छे से वर्क भी करती है। लेकिन हाँ दोस्तों, यह एक हॉरर मूवी नहीं है, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। फिल्म में दोस्तों रोमांस और कॉमेडी इन सबसे हटकर सिर्फ प्लॉट पे ध्यान दिया गया है और इसे एक पूरी तरह से एक अच्छी थ्रिलर मूवी बनाने की कोशिश की गई है, जो कि वाकई में दोस्तों आपको पसंद आएगी। बात करें दोस्तों परफॉर्मेंस की, तो फिल्म में धनसिका और कलाईरसन दोनों की ही एक्टिंग वाकई में काफी जबरदस्त है। शुरुआत में तो दोस्तों मूवी काफी बोरिंग लगती है, लगभग आधे घंटे तक ये मूवी देखने का बिल्कुल भी मन नहीं करता। लेकिन दोस्तों उसके बाद जो मूवी की सीन्स आती है, अगर आप थोड़ा सा भी मिस करोगे तो शायद आपको इस मूवी को समझने में परेशानी होगी। मूवी की प्लॉट दोस्तों सच में काफी डिफरेंट है और इस मूवी में आपको भरपूर सस्पेंस देखने को मिलता है, जो कि आपको पसंद आएगी। और जो दोस्तों इस मूवी की एंडिंग है, वहां पे दोस्तों आने वाली सस्पेंस आपको बिल्कुल ही हैरान कर देगी। तो इस मूवी को दोस्तों आपको एक बार ट्राई करना चाहिए। वैसे दोस्तों मैं इस मूवी को एक बेस्ट Psycho Thriller Movie तो नहीं बोल सकता, लेकिन मेरे नजरिए से दोस्तों एक ठीक ठाक मूवी है जो Suspense Thriller Movie देखने वाले लोगों को पसंद आएगी। तो अगर आप चाहें तो इस मूवी को पेन मूवीज के यूट्यूब चैनल पर हिंदी में देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।